जंगल का राजा भले ही शेर होता है, लेकिन कभी आपने ऐसी वीडियो देखी है जो कभी आप सोच नहीं सकते, क्योंकि जंगल का राजा शेर होता है, लेकिन कभी कभी ऐसी लड़ाई होती है कि शेर को भी मात खानी पड़ जाती है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर ले। जब जंगली भैंसा का नाम आता है तो जंगली भैंसा अधिकतर अपने पानी पीने के बाद आराम करते हैं तो पानी के अंदर ही रहते हैं। हालाँकि ये अपने बछड़ों और अपने शिशुओं की देखभाल बहुत खतरनाक करते हैं, चाहे उसके ऊपर शेर या बाघ चीता कोई भी अटैक करे, लेकिन शेर भी ये जानता है कि अगर उनके शीशों पर अटैक करते हैं तो सबसे पहले उनकी माओ का अटैक का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि शेर जब भी किसी भी जानवर अटैक करते हैं तो अकेला मौका पाकर ही करते हैं। जब जंगल में अपने ये बछड़े बिछड़ जाते हैं, अकेले हो जाते हैं, तो उसके ऊपर शेर दावा बोल देता है। लेकिन कभी-कभी ऐसी वीडियो देखने को मिलती है कि शेर उनके साथ उसका शिकार न करके उन्हीं बछड़ों के साथ दोस्ती कर लेता है। लेकिन शेर जब भी किसी के ऊपर आक्रमण करता है तो सबसे पहले उसकी गर्दन पे अटैक करता है, जब तक कि गर्दन को दबोचे रहता है जब तक उसकी मौत ना हो जाए। अधिकतर शेर जब भी जंगली भैंसे पर आक्रमण करेगा तो पीठ पीछे करेगा, क्योंकि उसको मालूम है कि सामने से करेंगे तो जंगली भैंसा का जो सींग होता है वो बहुत ही खतरनाक और नकूले होते हैं। ये अपने नकूले सींगों से उसको मौत के घाट उतार सकते हैं। जगुआर की बात करें तो जगुआर शिकार करने से पहले अपने शिकार को बहुत ही मौका देता है। हालाँकि वो इस तरीके से अटैक करते हैं, चाहे मगरमच्छ हो कोई भी जानवर हो, क्योंकि जगुआर किसी पर भी अटैक करने से घबराता नहीं। ये जंगल का सबसे तेज दौड़ने वाला और खूंखार प्राणी माना जाता है। हालाँकि जंगल में देखा गया है कि शिकार करने से पहले बहुत ही आराम करते हैं, यहाँ की शिकार को भनक भी नहीं लगती कि उसके जगुआर या बाघ ने अटैक कर दिया। शेर एक ऐसा जानवर है जंगल का जिसे सबसे ताकतवर माना जाता है। लेकिन अगर और शेरों की बात करें तो काफ़ी इनकी लड़ाई अजीब देखने को मिलती है। लकड़बग्घे भी ऐसे जानवर है तो शेर से मौका नहीं पाते, क्योंकि जब भी शिकार बाघ करता है तो ये अपने शिकार को लेकर दूर चला जाता है। जंगली भेड़िए ऐसे जानवर है जो ग्रुप में होकर किसी पर भी अटैक कर देते हैं। जब शेर किसी भी उन्हें बछड़ों पर आक्रमण करेगा तो जब उनके माओ का सामना करने से पहले घबरा जाता है, क्योंकि जंगली भैंस की इतनी ताकत होती है कि शेर उसका मुकाबला नहीं कर सकता और पीठे पीठ पीछे आक्रमण करेगा। हालाँकि देखा गया है कि जंगली भैंसा कभी-कभी शेर से दुम दबाकर भाग जाते हैं, क्योंकि शेर उसको इस तरह से आक्रमण करते हैं कि उनको डरा देते हैं। जब सारी जंगली भैंसे दूर भाग जाते हैं तो अकेला मौका पाकर जो पीछे अकेली भैंस रह गई उस पर हमला बोल देते हैं। हालाँकि हमला करने से पहले ये उसके दस बार सोचते हैं, क्योंकि ग्रुप में अटैक नहीं करते। उनको पता है कि अकेले आक्रमण करेंगे तो सारे भैंसे मिलकर हमें मौत के घाट उतार सकते हैं।
जगुआर बाघ की बात करें तो ये गेंडे, यहाँ तक कि बड़े बड़े जानवर भी, भी शिकार कर देते हैं। जंगल में बहुत से ऐसे शिकारी होते हैं जो अपना शिकार करने के लिए बहुत से मेहनत करनी पड़ती है। जब ये जंगली भैंसा पानी के ऊपर जा रहा है तो एक तरफ़ से शेर का हमला हो जाता है, दूसरी तरफ़ मगरमच्छ का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना।